तो दोस्तो आज इस वीडियो में हम करने वाले इंबॉक्सिंग रिव्यू इस एड्रे नेक्स पाइफ लिपकार्ट के कॉमबैट अल्ट्रा 6000 बैट्मिंटर रैकेट का तो काफी दिनों से इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी तो मैंने कर लिया इसको पर्चेस तो इसके इंबॉक्सिंग एंड रिव्यू इसका फुल रिव्यू इस छोटे से इंट्रो के बाद कर देना तो दोस्तों यहां पर कॉमबैट अल्ट्रा 6000 बैट्विंटर रैकेट काफी दिनों से इसकी आ रही थी रिक्वेस्ट तो मैंने इसको कर लिया है परचेस तो फटा-फट से इसको करते हैं इंबॉक्स और देखते हैं कि किस तरीके का यहां पर यहां पर यहां पर तो मैंने इसको बार निकाल लिया है और बॉक्स के अंदर और तो कुछ मुझे नहीं दिखाई दे रहा है बॉक्स को रखते हैं साइड में फिलाल यह हमने बॉक्स को रखा तो जैसे कि आप देख सकते हूंगे यह है योनेक्स का कॉमबैट अल्ट्रा 6000 बैट्विंटर ने है यहां पर उपर से इतनी क्वालिटी अच्छी फीद नहीं हो रही है और जो स्ट्रैप है उसकी भी बहुत लो क्वालिटी है तो कवर का फस्ट इंप्रेशन ठीक ही है इतना कुछ खास तो मुझे नहीं लगा खैर इसको ओपन करते हैं रैकेट को देखते हैं लेकिन उसस इतना कुछ खास नहीं है कवर की क्वालिटी जल्दी शायद यह जो माटीरियल यूज किया गया है वो इतना अच्छा मुझे नहीं लगा और उपर से इस ट्रैप भी बहुत अजीब सा है इस्पेशली जो रैकेट है दगरीवन सत्रा सु रुपिक आपको मिलता है फ्लिप सकते होंगे कुछ इस तरीके का यहां पर यह रैकेट है कॉमबैट अल्ट्रा सिक्स थाउजन और अगर मैं रैकेट की लुक की बात करूँ तो फर्स्ट लुक में रैकेट मुझे काफी बढ़िया लगा जैसे कि आप देखी सकते होंगे कुछ इस तरीके से वाइट है और अगर मैं फिनिशन की बात करों तो काफी बड़िया यहां पर फिनिशिन गिनों ने दियुर्बैस तो मैं ऐसा भी आहसे कुछाओंगा ऑट कि काफी साही लगहा है मुझे रैकेट है और अगर मैं बात करोू ग्रीक के खृलिटि नीट ाउड हरियो पहले रैकेट क क आज से देख लीजाएगे हलाकि हल्का सा बॉक्त स्लाइटली मुझे हैवी सा फील हो रहा है राइकट उसे आप से लाइटवेट होना चाहिए तो खेर चलो एक बार इसका फेर चल्व эт कर लो कि अच्पि पेसिकलिंग मैं बात कर दो स्रेकट की तो आप आप जैसे की देख सकते होंगे यह जो रेकट है बेसिकलिंग हैपको आइसोमेट्रीक शेफ निदर के जाती है एक बार मैं आपको आवाज भी सुनवा देता हूँ कि तो कुछ इस तरीके कि इसकी यहां पर रैकेट की आवाज है और अगर मैं बात करने यहां पर आपको वन पीस में रैकेट मिल जाता है यानि इसके अंदर कोई भी टी जोइंट नहीं है तो ओवर होल हलका सा वैसे ठोड़ा सा यह है कि वैसे ठीक है लेकिन हलका comparatively comparatively बाकी रैकेट्स के थोड़ा सा you know heavy पंसा इसके अंदर फील होता है की बात करें तो G3 इसके अंदर आपको मिल जाती है अब यहां पर एक मेंची ज़रूर रहेगी इसका जो यहां पर टक्कर होगी वो होगी योनेक्स के नैनो रे लाइट एट्टीन आई बैट्मिंटन डैगेट से क्योंकि वह भी तकरीपन सतरा सु रुपए के असपास ही और यह भी सतरा सु रुपए के असपास ही है तो इन दोनों की टक्कर होगी तो मैं इनकी कंपैरिजन वीडियो ज़रूर से बनाना चाहूंगा अगर आप कहेंगे कमेंट सेक्शन में लिखके बताना आप देखना चाहते हो कि योनेक्स नैनोरे एटीन आई और लाइट एटीन आई और इस और इस एड्रेनेक्स भाई फ्लिपकाट कॉंबेट अल्टर सिक्स थाउ करता है उसके बाद मैं आपको फाइनल अपना कंगलोजन दूंगा वह तो घाईस फाइनल इस रेकेटसे खेलने के बाद मैं इसका यूज करने के बाद में मैं आप सभी सकता हूं कि हाँ इस इस प्राइज में ये रख काफी सही है हलाकि अगर मैं बात करU ओर और और की क्वालीटी की और उम्हेश प्लिट तो वैसे रेकेट अच्छा है, शोट अच्छे जाते हैं, टेंशन भी काफी सही है, और स्लीक सा डिजाइन है, काफी ब्यूटिफुल सा डिजाइन है, और अराम से हैं आपे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, शोट अगर लगाने में काफी कमफिटेबल भी है, लेकिन थोड़ा जीच सकता था, मतलब इसकी सेल मेरे इसाफ से जादा हो सकती थी, पंदरा सो रुपे क्या सपास, फंदरा सो साड़े पंदरा सो तक मैक्सिम, थोड़ा सा 100-200 रुपे इन्होंने एक्स्टर रखा है, मेरे साफ से इसका प्राइज, थोड़ा सा इनको कम करना चाहिए, और य फाइनली यही ता रिव्यू, काफी ठीक ठीक रैकेट है इस प्राइज के साफ से, आगर यह पंदर सो रुपे का होता होता, तो मैं कहता बहुत बढ़िया है, लेकिन क्योंकि कवर और ओवर रॉल इसकी क्वालिटी अगर मैं देखूं, तो यह नो काफी सही है, पर प्राइब से ने क्वरियो मैं अटके लेबाबाब